इन दिनों लहसुन के दाम आसमान पर हैं। आवक कम होने के कारण थोक मंडी में लहसुन की कीमत 200 से 300 रुपए प्रति किलोग्राम के आसपास है तो फुटकर बाजार में 500 से 550 रुपए तक बिक रहा है। सफल स्टोर पर शनिवार को लहसुन का भाव चार सौ उनसठ रुपये प्रति किलोग्राम रहा। आजादपुर मंडी के आरती कहते हैं कि आवक कम होने की वजह से कीमतों में तेजी आई है, क्योंकि बीते वर्ष लहसुन की फसल कम हुई थी, जिसके चलते स्टॉक सीमित मात्रा में ही है। अभी तक नई फसल सिर्फ मध्य प्रदेश से आ रही है। आजादपुर मंडी के आड़तियों का कहना है कि अभी कुछ दिनों में राजस्थान और उत्तर प्रदेश से भी लहसुन की आवक शुरू होगी, जिसके बाद कीमतों में गिरावट देखने को मिलेगी। फिलहाल देश भर में मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों से लहसुन की आपूर्ति की जा रही है। जब तक नई फसल नहीं आती है, तब तक कीमतों में बड़ी गिरावट नहीं आएगी। सामान्य तौर पर फरवरी के अंत तक राजस्थान और महाराष्ट्र से लहसुन की फसल आनी शुरू हो जाती है। इसके बाद मार्च में होली के आसपास उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पंजाब समेत उत्तर भारत के कई राज्यों से फसल की आवक आनी शुरू होती है। आरती बताते हैं कि देश में औसतन एक से सवा लाख कट्टे की प्रतिदिन खपत होती है, तो उसके सापेक्ष मौजूदा समय में साठ से सत्तर हजार कट्टे ही उपलब्ध हो रहे हैं। गाजियाबाद में लहसुन का थोक भाव शनिवार को 280 से 300 रुपए तक पहुंचा और खुदरा बाजार में 500 रुपए प्रति किलोग्राम तक बिका। वहीं मिलेनियम सिटी गुरुग्राम में दो माह पहले इसका रेट 200 से 280 रुपए प्रति किलो था, अब 450 से 500 रुपए किलो पर पहुंच गया है। दरअसल इस बार मौसम की वजह से लहसुन की फसल को नुकसान पहुंचा है, जिस वजह से पैदावार भी कम हुआ और दाम आसमान छूने लगे। लहसुन के थोक कारोबारियों ने बताया कि इस बार लहसुन की पैदावार कम होने के कारण मंडियों में इसकी सप्लाई कम हो पा रही है। सप्लाई कम होने की वजह से लहसुन की कीमत में जबरदस्त उछाल आया है। इसकी वजह से लोगों ने लहसुन की बिक्री कुछ दिनों से कम हो रही है। उन्होंने बताया कि इन दिनों थोक में लहसुन की कीमत 480 रुपये प्रति किलो बिक रहा है। लहसुन के थोक व्यापारी के मुताबिक अगले हफ्ते से नई लहसुन की फसल आनी शुरू हो जाएगी, जिसके बाद दाम में गिरावट आने लगेगी। अगले महीने यानी मार्च से रेट कम होने की संभावना है। Bureau report, Market Times TV.